नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. यूपी की नदी सरयू खतरे के निशान से 25 सेंटीमीटर ऊपर पहुँच गई है, जिससे लगातार जिससे लगातार वहाँ का जल स्तर बढ़ता हुआ जा रहा है और वहीं निचले इलाके में बाढ़ का खतरा मंडरा रहा है और वहीं सरयू का रौद्र रूप लगातार जारी और सरयू पिछले 24 घंटे में खतरे के निशान से 25 सेंटीमीटर ऊपर है और वहीं आपको बता दें हिसाब से सरयू का जल स्तर घट रहा है, लेकिन अभी भी सरयू नदी खतरे के निशान के ऊपर बह रही है। और वहीं आपको बता दें खतरे के निशान बानवे दशमलव सात सौ तीस से तेईस किलोमीटर, ऐसे में सरयू के जल स्तर घटने के कारण कटान का भी खतरा मंडरा रहा है। केंद्रीय जल आयोग के मुताबिक पहाड़ी क्षेत्रों में लगातार हो रही भारी बारिश और नेपाल के द्वारा छोड़े गए पानी के कारण सरयू का जल स्तर बढ़ गया और सरयू के जल स्तर बढ़ने के कारण प्रशासन की चिंता भी बढ़ गई। हालाँकि अनुमान लगाया जा रहा है कि अगले 24 घंटे तक सरयू का जल स्तर स्थिर रहेगा, लेकिन 3 बजे से प्रति घंटा आधा सेंटीमीटर सरयू, सरयू का जल स्तर घट रहा। बावजूद इसके सरयू के घटते जल स्तर को लेकर भी प्रशासनिक चिंता का कारण है, क्योंकि जल स्तर घटने के दरमियान कई क्षेत्रों में कटान का खतरा भी बढ़ जाता है। ऐसे में प्रशासन लगातार अलर्ट है और बाढ़ और कटान से निपटने की तैयारी कर रहा है। अफगानिस्तान में तालिबान के कब्जे के बाद से देश में अराजकता का माहौल है। हजारों लोग देश छोड़कर भागने को मजबूर है। इस बीच वर्ल्ड बैंक ने भी बड़ा एक्शन लिया है। विश्व बैंक ने अफगानिस्तान को सहायता देने से मना कर दिया और एक अधिकारी ने इस बारे में जानकारी दी। अधिकारी ने कहा, हमने अफगानिस्तान में सहायता देने पर रोक लगा दी और हम स्थिति की बारीकी से निगरानी और आकलन कर रहे हैं। बैंक की वेबसाइट के अनुसार साल 2002 से अब तक अफगानिस्तान को 5.3 अरब डॉलर की सहायता राशि प्रदान की गई है, लेकिन अब स्थिति पहले जैसी नहीं रही। अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्जे के बाद से देश में वित्तीय संकट काफी बढ़ गया है। और वहीं देश भर के अलग-अलग हिस्सों में मानसूनी बारिश का दौर जारी है। राष्ट्रीय राजधानी में हल्की से मध्यम बारिश होने का अनुमान है। और वहीं राजस्थान के अनेक इलाकों में मानसून की बारिश हो रही है। बीते दिन सर्वाधिक बारिश के अलवर के थाना गाजी में दर्ज की गई और राज्य में 25 से 28 अगस्त के दौरान अधिकतर, अधिकतर भागों में मौसम मुख्यतः शुष्क रहने की संभावना है। और वहीं उनतीस अगस्त से एक नया सिस्टम बनने से राज्य में एक बार फिर दोबारा बारिश की गतिविधियों में बढ़ोतरी होगी। सितंबर के पहले हफ्ते में भी कुछ स्थानों पर अच्छी बारिश का आसार है। और वहीं यूपी में सक्रिय हुए मानसून ने पश्चिमी हिस्सों के कई इलाकों को भिगोया और वहीं पूर्वी यूपी में बीते दो दिन से बारिश हो रही। इस दौरान बड़ौत बागपत में सबसे ज़्यादा वर्षा दर्ज की गई। बारिश का यह सिलसिला 25 अगस्त तक जारी रहने का अनुमान और पूर्वी हिस्सों में अनेक इलाकों में और पश्चिमी भागों में कुछ जगहों पर बारिश होने का अनुमान लगाया गया है। उत्तराखंड में देर रात का मौसम ने करवट बदली और कई इलाकों में झमाझम बारिश हुई। राजधानी देहरादून में भी मंगलवार की सुबह बारिश के साथ हुई और वहीं कई जिलों में बादल छाए रहे। उधर मौसम के बदले मिजाज के चलते अगले 24 घंटे में नैनीताल, चंपावत, बागेश्वर और पिथौरागढ़ जैसे जिलों में भारी बारिश की संभावना है। मौसम विभाग ने येलो अलर्ट भी जारी कर दिया था और मौसम विभाग के मुताबिक राजधानी देहरादून के अलावा हरिद्वार, पौड़ी, गढ़वाल, नैनीताल जैसे जिलों में तेज बौछार और गर्जना के साथ बिजली गिरने की संभावना जताई गई थी। और वहीं केंद्रीय मंत्री नारायण राणे को मंगलवार रात निचली अदालत ने जमानत दे दी। और इसको आपको बता दें कि रायगढ़ कोर्ट ने बेल पर रिहा किया तो बीजेपी भी मौके पर चौका मारने से नहीं चूकी। आधी रात को मुंबई पहुंचे राणे का स्वागत पूरे शान और शौकत से किया गया। कार्यकर्ताओं ने जमकर जश्न मनाया और वहीं राणे के नाम पर ही सही, लेकिन बीजेपी और शिवसेना में अदावत की नई लकीर खिंच गई है। इसी सियासी शोर की छाप सामना में दिखी, जहां उन्हें छेद वाला गुब्बारा बता दिया गया। इससे पहले शिवसैनिकों ने उन्हें मुर्गी चोर तक कह दिया, क्योंकि करीब पाँच दशक पहले चैम्बूर में राणे पोल्ट्री की दुकान चलाते थे। बीजेपी और शिवसेना के बीच शुरू हुई जंग अब जल्दी शांत नहीं होगी और इसका अंदाजा मंगलवार को तब लग गया जब मंगलवार दोपहर राणे की गिरफ्तारी का जश्न शिवसेना मना रही थी और देर रात रिहाई की खुशियों में बीजेपी डूबी हुई थी।